Hello friends, I am Brajesh. In this video we are going to start class 8 math exercise 14.4 with question 11 to 15। तो इस वीडियो में हम एक्सरसाइज 14.4 के क्वेश्चन 11 से लेके 15 तक सॉल्व करेंगे। एंड इन क्वेश्चन में हमें करना क्या है, find and correct the errors in the statement. तो यहाँ पर हमें कुछ स्टेटमेंट गिवन है, इन स्टेटमेंट पे यहाँ पर कुछ मिस्टेक है, उसको हमें फाइंड करना है। तो यहाँ पर y minus three का whole square equal to y square minus nine आया है इनके अकॉर्डिंग। अब यहाँ पर हम अपने अकॉर्डिंग करते हैं। तो यहाँ पर जो एल एच एस है इसको हम फर्स्ट लिखते हैं y minus three का होल स्क्वायर। अब यहाँ पर a minus B का होल स्क्वायर वाली आइडेंटिटी का इसमें यूज हो रहा है, तो a minus b whole square equal to होता है a square plus b square minus का टू ए वी, ये होती है आइडेंटिटी। तो यहाँ पर a यहाँ पर क्या हो जाएगा, y एंड b यहाँ पर माइनस का थ्री हो जाएगा। तो a का स्क्वायर मीन्स y का स्क्वायर, तो यहाँ पर y का स्क्वायर हो जाएगा। नेक्स्ट प्लस आता है b का स्क्वायर, b यहाँ पर थ्री है तो थ्री का स्क्वायर, और नेक्स्ट क्या आता है माइनस का साइन आता है एंड टू आता है, एंड यहाँ पर a, a यहाँ पर y है एंड b यहाँ पर क्या है थ्री है, तो यहाँ पर थ्री आ जाएगा। अब नेक्स्ट y का स्क्वायर, y स्क्वायर, थ्री का स्क्वायर नाइन हो जाएगा, टू की मल्टीप्लाई करेंगे थ्री से तो यहाँ पर कितना आएगा सिक्स आएगा एंड y चल रहा है साथ में तो सिक्स वाई हो जाएगा। Now you can see यहाँ पर जो इनके अकॉर्डिंग जो आंसर आया है वो यहाँ पर क्या है, y square plus y square दे रखा है, यहाँ पर माइनस का नाइन है, यहाँ पर प्लस का नाइन है, एंड यहाँ पर जो सिक्स वाई है ये एक्स्ट्रा यहाँ पर आया है बट यहाँ पर नहीं है, तो यहाँ पर क्या है ये यहाँ पर रॉन्ग है, तो not equal to R H S, ये इक्वल नहीं है आर एच एस के। एंड जो करेक्ट स्टेटमेंट है वो भी हम यहाँ पर लिखते हैं। तो यहाँ पर करेक्ट स्टेटमेंट, तो y माइनस थ्री का होल स्क्वायर इक्वल टू होता है y square plus nine minus का सिक्स वाई। अब यहाँ पर हम ट्वेल्व वाला सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पर एल एच एस हम टेक करते हैं पहले z plus five का होल स्क्वायर। अब यहाँ पर यूज हो रहा है a plus b whole square वाली आइडेंटिटी का। तो इसमें क्या होता है, अगर यहाँ पर मैं प्लस कर दूं a plus b whole square तो यहाँ पर क्या हो जाएगा प्लस हो जाएगा। तो इसमें क्या होता है सब प्लस हो जाते हैं, a square plus b square plus two a b. तो यहाँ पर ए यहाँ पर z हो जाएगा तो z का स्क्वायर, b यहाँ पर फाइव हो जाएगा, फाइव का square and plus two, two के साथ a आता है तो a यहाँ पर z है तो यहाँ पर z आएगा एंड क्या आता है b, b यहाँ पर फाइव है तो यहाँ पर फाइव आ जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पर जेड की मल्टीप्लाई जेड से करेंगे तो क्या आएगा, जेड स्क्वायर, जेड स्क्वायर आ जाएगा, प्लस फाइव की मल्टीप्लाई फाइव से करेंगे, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव होता है तो फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव हो जाएगा, प्लस टू की मल्टीप्लाई फाइव से टेन हो जाएगा एंड जेड से करेंगे तो यहाँ पर टेन जेड आ जाएगा। Now you can see यहाँ पर जेड स्क्वायर है, यहाँ भी जेड स्क्वायर है, यहाँ प्लस का ट्वेंटी फाइव है, यहाँ भी प्लस का ट्वेंटी फाइव है, यहाँ पर टेन जेड आया है जो एक्स्ट्रा है, तो इक्वल नहीं है आर एच एस के, तो यहाँ पर हम लिख देंगे not equal to R H S. And जो करेक्ट स्टेटमेंट आई है उसको हम लिखते हैं करेक्ट स्टेटमेंट। तो यहाँ पर z plus five का होल स्क्वायर इक्वल टू आया है z square plus twenty five. अब यहाँ पर हम नेक्स्ट सॉल्व करते हैं थर्टीन वाले को। तो यहाँ पर two a plus three b into में यहाँ पर ए माइनस बी, तो ये भी यहाँ पर बाइनोमियल है, ये भी यहाँ पर बाइनोमियल है, तो दोनों यहाँ पर बाइनोमियल है। तो हम क्या करेंगे, बाइनोमियल की मल्टीप्लाई इस वाले बाइनोमियल से करेंगे। तो यहाँ पर इसमें क्या है, टू ए है, तो हम टू ए लिखेंगे, इसकी मल्टीप्लाई करेंगे ए माइनस बी से। Next again plus three b है, इसको हम लिखेंगे, इसकी मल्टीप्लाई करेंगे ए माइनस बी से। टू ए लिखा, इसकी मल्टीप्लाई हमने ए माइनस बी से की और अगेन थ्री बी लिखा, सेकंड वाला हमने टर्म लिखा, इसकी मल्टीप्लाई ए माइनस बी से करी। तो नेक्स्ट यहाँ पर मल्टीप्लाई करते हैं, टू की मल्टीप्लाई ए से करेंगे तो यहाँ पर टू ए स्क्वायर हो जाएगा और नेक्स्ट टू ए की मल्टीप्लाई बी से करेंगे, यहाँ पर साइन माइनस का है तो यहाँ पर माइनस का साइन आ जाएगा एंड टू ए बी यहाँ पर हो जाएगा। अगेन थ्री बी की मल्टीप्लाई ए से करेंगे तो यहाँ पर प्लस थ्री ए बी हो जाएगा। नेक्स्ट थ्री बी की मल्टीप्लाई इस बी से करेंगे तो यहाँ पर माइनस का साइन आएगा एंड थ्री, यहाँ पर एक बी ए है एक बी ये है, तो यहाँ पर दो बी हो गया तो यहाँ पर हो जाएगा बी स्क्वायर। अब यहाँ पर जो लाइक टर्म है उनको हम रिड्यूस कर देंगे, तो यहाँ पर two a square next minus का टू ए बी प्लस का थ्री ए बी, दोनों लाइक टर्म है, ये माइनस का टू है ये प्लस का थ्री है, सब्ट्रैक्ट करेंगे तो वन ए बी बचेगा, तो हम डायरेक्ट ए बी ले सकते हैं, तो यहाँ पर प्लस का ए बी हो जाएगा एंड माइनस का थ्री बी स्क्वायर हो जाएगा। इसका थ्री बी स्क्वायर यहाँ पर आ गया। Now you can see यहाँ पर टू ए स्क्वायर है, यहाँ भी टू ए स्क्वायर है, यहाँ पर माइनस का थ्री बी स्क्वायर है, माइनस का थ्री बी स्क्वायर यहाँ पर भी है, बट यहाँ पर ए प्लस बी एक्स्ट्रा आया है, तो यहाँ पर not equal to R H S, equal नहीं आया आर एच एस के। एंड जो करेक्ट स्टेटमेंट है उसको हम लिखते हैं, तो यहाँ पर करेक्ट स्टेटमेंट यहाँ पर हो जाएगी two a plus three b a minus b equal to two a का square plus a b minus three b का स्क्वायर। इस तरह से आपको थर्टीन वाले पार्ट का सोल्यूशन करना है। अब यहाँ पर हम नेक्स्ट पार्ट को सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन यहाँ पर दे रखा है, ए प्लस फोर इंटू में ए प्लस बी यहाँ पर दे रखा है, दोनों यहाँ पर बाइनोमियल है, इनका आंसर यहाँ पर आया है ए स्क्वायर प्लस एट। तो यहाँ पर हम सॉल्व करते हैं इसको, तो एल एच एस यहाँ पर हम लेते हैं फर्स्ट, तो a plus four into A plus two. अब नेक्स्ट यहाँ पर ए की मल्टीप्लाई हमें करनी होगी ए प्लस टू से, ए की मल्टीप्लाई ए प्लस टू से, नेक्स्ट प्लस फोर, हमें प्लस फोर लिखना है, देन इसकी मल्टीप्लाई हमें करनी है अगेन ए प्लस टू से, ए प्लस टू मल्टीप्लाई करते हैं यहाँ पर, ए की मल्टीप्लाई ए, ए स्क्वायर हो जाएगा, ए की करेंगे टू से तो यहाँ पर टू ए हो जाएगा, फोर की करेंगे ए से तो यहाँ पर फोर ए हो जाएगा, एंड फोर की करेंगे टू से तो यहाँ पर एट आ जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पर ए स्क्वायर यहाँ पर सेम आ जाएगा। अब टू ए है, यहाँ पर फोर ए है, दोनों में ए आ रहा है, दोनों यहाँ पर लाइक टर्म है, दोनों ये ऐड हो जाएंगे, तो यहाँ पर टू प्लस फोर हो जाएगा सिक्स एंड यहाँ पर ए आ जाएगा प्लस का eight. Now you can see यहाँ पर ए स्क्वायर है, यहाँ भी ए स्क्वायर है, यहाँ पर एट है, यहाँ भी एट है, बट यहाँ पर सिक्स ए ज़्यादा है जो यहाँ पर करेक्ट स्टेटमेंट में आया है, तो यहाँ पर ये रॉन्ग हो जाएगा। अब इसका जो करेक्ट स्टेटमेंट है उसको हम लिख देते हैं यहाँ पर a plus four A plus two equal to A square plus six A plus eight. अब यहाँ पर हम नेक्स्ट करते हैं फिफ्टीन वाले क्वेश्चन को, तो ए माइनस फोर ये हमारी क्या है L H S, A minus two. First A की मल्टीप्लाई हम करेंगे, ए की मल्टीप्लाई करते हैं यहाँ पर ए माइनस टू से। नेक्स्ट यहाँ पर क्या है माइनस का four, as you can see minus four की मल्टीप्लाई हम करेंगे यहाँ पर ए माइनस टू से, तो यहाँ पर ए की मल्टीप्लाई ए से तो ए स्क्वायर, ए की मल्टीप्लाई टू से तो यहाँ पर टू ए आ जाएगा, अगेन माइनस फोर की मल्टीप्लाई ए से करेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा माइनस का फोर ए, और नेक्स्ट माइनस फोर की मल्टीप्लाई हम माइनस टू से करेंगे तो माइनस माइनस यहाँ पर हो जाएगा प्लस एंड फोर टू ज़ा एट। अब नेक्स्ट यहाँ पर ए स्क्वायर एज इट आ जाएगा और नेक्स्ट माइनस का टू ए माइनस का फोर ए ऐड हो जाएंगे दोनों, बट जो साइन आएगा वो माइनस का आएगा, तो यहाँ पर minus two minus four minus का सिक्स एंड साथ में ए आ जाएगा प्लस का एट आ जाएगा। As you can see A square है यहाँ पर, यहाँ भी ए स्क्वायर है, यहाँ पर माइनस का एट है, यहाँ पर प्लस का एट है, तो यहाँ पर माइनस का, यहाँ पर प्लस का है, तो काफ़ी यहाँ पर डिफरेंट है ये। और नेक्स्ट माइनस का सिक्स ए यहाँ पर ऑलरेडी ज़्यादा है। अब यहाँ पर जो इसका जो करेक्ट स्टेटमेंट है वो भी हम लिख देते हैं A minus four A minus two equal to A square minus का सिक्स ए प्लस एट। तो इस तरह से आपको फिफ्टीन वाले क्वेश्चन का सोल्यूशन करना है। आई होप आपको इलेवन से लेके फिफ्टीन तक सारे क्वेश्चन का सोल्यूशन बहुत इजीली अंडरस्टैंड हुआ होगा।